Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारी सी साड़ी का रीयूज़ आइडिया लेकर आई हूँ। तो बहुत ही प्यारी सी साड़ी है, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में ये आपको मिल जाएगी। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। ये साड़ी मुझे इतनी प्यारी लगी थी कि मैं इसकी कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो लेकर आने वाली थी, लेकिन मैंने सोचा कुछ आइडियाज़ मैं आपके साथ पहले शेयर कर दूं, उसके बाद हम इसकी कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो देखेंगे। तो ये देखिए, इस तरह का इसमें प्रिंट है, बहुत ही प्यारा सा प्रिंट है। दो तीन कलर आपको इस साड़ी में मिल जाएंगे और लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आपने चेकआउट कर लेना है अगर आपको भी पसंद आती है। अगर आप साड़ी नहीं पहनते हो तो ड्रेस बनाने के लिए भी आप ये फैब्रिक परचेज़ कर सकते हो। बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक है, लाइनिंग लगा के आपकी बहुत ही प्यारी सी एक ड्रेस जो है ना बन जाएगी। और यहाँ पे ये मिलता है इसका ब्लाउज़, तो ब्लाउज़ को भी आप यूज़ कर सकते हो अपनी ड्रेस में। तो चलिए देख लेते हैं इस तरह की साड़ी से आप किस तरह की ड्रेसेस बना सकते हो। फर्स्ट ड्रेस की अगर हम बात करें तो इस तरह की साड़ी की बहुत ही प्यारी सी ये ड्रेस बन जाएगी। फुल स्लीव्स आप इसी तरह से रखें, हल्का सा यहाँ पे दिया है अंगरखा स्टाइल। अंगरखा स्टाइल में भी आप जो है टेसल्स वगैरह नहीं लगाएं, इस तरह से बेल्ट जो है आप क्रिएट कर सकते हो अपनी ड्रेस में। लॉन्ग रखनी है अपनी ड्रेस तो लॉन्ग भी रख सकते हो, अगर शॉर्ट चाहते हो तो शॉर्ट भी रख सकते हो, कितनी भी शॉर्ट भी रख सकते हो इसे और फ्लोर लेंथ तक भी रख सकते हो। अगर आप वैकेशन पे जा रहे हो कहीं भी तो इस तरह की ड्रेसेस बहुत ही अच्छी लगती है। इसी तरह की अलग अलग स्टाइल की ड्रेसेस मैं आपको दिखाने वाली हूँ अभी। तो सेकंड जो ड्रेस है ना, इस तरह की कॉलर आप अपनी ड्रेस में दे सकते हो। इस तरह का फुल स्लीव्स रखें, देखिए थोड़ी सी लेंथ कम है इसकी, बहुत अच्छी लग रही है। तो इतनी सी लेंथ पहनने में तो हर कोई कंफर्टेबल होता ही है। तो इस तरह की ड्रेस भी आप बना सकते हो अपनी इस तरह की साड़ी से। और अगर आपके पास साड़ी नहीं भी है तो आप ये साड़ी परचेज कर सकते हो, फैब्रिक बहुत ही अच्छा। इसी तरह से बैलून स्लीव्स हैं, अपर साइड में भी जो है ना थोड़ी बहुत यहाँ पे गैदरिंग कर सकते हो आप। और जो नीचे की तरफ बॉटम में कटिंग की हुई है वो आप चाहे तो कलियों में कट कर सकते हो या फिर अम्ब्रेला शेप में भी कटिंग कर सकते हो। और फ्रंट में स्लिट देके आप बटन्स की डिटेलिंग दें, बेल्ट का आप यूज़ करें, बहुत प्यारी सी आपकी इसी तरह की ड्रेस बनने वाली है। नेक्स्ट दो पार्ट में ये ड्रेस बनी हुई है। और जो नेक लाइन है उसमें हल्का सा वी शेप है, बैलून स्लीव्स हैं, घेर बहुत ज़्यादा ना रखें। और जब आप किसी भी ड्रेस में घेर बहुत ज़्यादा नहीं रखते हैं तो आपका फैब्रिक बच जाता है। तो मतलब जो भी पीस बचता है उसके पीको करवाएं अच्छे से, चारों कोनों पे आप उसमें टैसल्स अटैच कर लें, बहुत ही प्यारा सा आपका स्कार्फ बन जाएगा। लेंथ आप इतनी रख सकते हो, अगर आप शॉर्ट में कंफर्टेबल नहीं हो तो इस तरह की लेंथ रख लें। इस तरह की फुल अंगरखा स्टाइल में आप ड्रेस बना लें, डोरी लगा लें, टैसल्स वगैरह लगाने की इसमें ज़रूरत नहीं है। घेर आप कितना भी रख सकते हो, मतलब बहुत अच्छा घेर निकल जाएगा इस साड़ी से। नेक्स्ट इस तरह की स्लीवलेस ड्रेस बना लें। ये आपकी जो ड्रेस है ना तीन पार्ट में डिवाइड होगी अपर पार्ट होगा, सेकंड होगा आपका बॉटम वाला, उसके बाद फ्रिल लगेगी। तो इस तरह की ड्रेस भी बड़े आराम से बन जाएगी। इस तरह की ड्रेस बना लें आप, कॉलर दें आप, शर्ट कॉलर दें, बटन्स की डिटेलिंग दें, फ्रंट स्लिट दें और बहुत ज़्यादा घेर रखने की भी ज़रूरत नहीं है। आराम से साड़ी में से आपकी ये ड्रेस निकल जाएगी। एक बेल्ट जो है आप अपनी इसी फैब्रिक में से भी निकाल सकते हो, या फिर आपके पास अगर रेडीमेड कोई भी अपनी ड्रेस से मैच करती हुई बेल्ट है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो। सेम स्टाइल है बट स्लीव्स जो है इसकी हाफ हैं। आप देख सकते हो इतना सा चेंज करने से ही आपकी ड्रेस का लुक चेंज हो जाएगा। हाफ स्लीव्स हैं इसी तरह से फ्रॉक स्टाइल में भी आप इस तरह की ड्रेस बना लें तो भी बहुत अच्छी लगेगी। बैलून स्लीव्स हैं, घेर आप फुल रख सकते हो और स्वीट हार्ट नेक दे सकते हो। इस तरह से वी शेप में नेक दें, कितने भी पार्ट्स में आप अपनी ड्रेस को डिवाइड कर सकते हो। मतलब एक एज अ फ्रिल की तरह आप जो है ना इस कपड़े को यूज़ कर सकते हो पूरी ड्रेस में। और आगे की तरफ जो है बेल्ट से ही आप बहुत ही प्यारा सा वो बना सकते हो। स्लीव्स के ऊपर आप फ्रिल की डिटेलिंग दें। बहुत ज़्यादा अगर आपको डिज़ाइनिंग नहीं करनी है तो ये बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है, आप देख सकते हो। तीन पार्ट्स में ये ड्रेस आपकी डिवाइड होगी। फ्रिल जो है ना, फ्रिल की जो लेंथ है वो भी इसमें बहुत ज़्यादा रखी है, तो इससे आपकी ड्रेस की जो है ना बहुत ही लुक चेंज भी हो जाएगी और अच्छी भी दिखेगी। ऊपर पार्ट आ जाएगा, उसके नीचे जो है आपने फ्रिल की भी लेंथ उतनी ही रखनी है जितनी आपने बीच वाले पार्ट की रखी हुई है, तो अलग सा एक लुक जो है ना निकल के आएगा आपकी ड्रेस का। अम्ब्रेला शेप में इस तरह की ड्रेस बना लें और स्लीव्स भी आपकी अम्ब्रेला शेप में आएंगी इसी तरह से, खूब सारा घेर भी आ जाएगा। और इसमें भी आप लेंथ अगर कम कर लेंगे तो बहुत ही अच्छे से आप आउटिंग के लिए एक ड्रेस तैयार कर सकते हो। इस तरह की ड्रेस भी बन जाएगी तो भी अच्छी लगेगी। टेसल्स लगा के थोड़ा सा जो है ना एथनिक लुक आ जाता है आपकी ड्रेस में। तो अगर आप थोड़ा सा मॉडर्न लुक देना चाहते हो तो बेल्ट यूज़ करें और एथनिक लुक देना चाहते हो तो थोड़े टेसल्स वगैरह यूज़ कर सकते हो, या फिर आप थोड़ा बहुत बॉर्डर या कई तरह के ट्रायंगल में जो है लेसेस आती हैं, गोटा पट्टी वगैरह आती हैं, वो यूज़ कर लेंगे तो आपका एथनिक लुक में जो है एक ड्रेस बहुत ही अच्छा सा तैयार हो जाएगा। इस तरह की मिडी ड्रेस भी आप बना सकते हो। राउंड शेप दें नेक में और हल्का सा कट दें। स्लीव्स आप बैलून रख सकते हो। जो अपर पार्ट है उसे आप ए शेप में कट करें और नीचे की तरफ जो है दो या तीन जो है इस तरह से फ्रिल्स ऐड कर सकते हैं। बहुत प्यारी ड्रेस है, बनाना भी बहुत ही इजी है। इसकी कटिंग और स्टिचिंग अगर आप बोलेंगे तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी, आपने कमेंट करके ज़रूर बताना है। येलो कलर की ड्रेस मैंने इस तरह के फैब्रिक से बनाई हुई है, वो भी आप चेक कीजिएगा। अगर आपको पसंद आती है तो उसकी कटिंग और स्टिचिंग देख के आप अपने लिए बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बना सकते हो। नेक्स्ट ये देखिए, इस तरह की ड्रेस भी बन जाएगी। फुल स्लीव्स रखने हैं तो फुल रखें, स्लीवलेस रखेंगे तो भी अच्छी लगेगी। बटन्स की डिटेलिंग दें इस तरह से सेंटर में आप, या तो अगर इस तरह की कटिंग और स्टिचिंग नहीं आती है तो आप बेल्ट का यूज़ कर सकते हो। जैसे यहाँ पे बेल्ट का लुक आ रहा है ना, बस आप यहाँ पे बेल्ट ऐड कर लें और बटन्स की डिटेलिंग दें, फ्रंट स्लिट दें, बहुत प्यारी सी ड्रेस बन के तैयार हो जाएगी। फ्रॉक स्टाइल में इस तरह की ड्रेस बना लें, आप बैलून स्लीव्स दें, शॉर्ट में दें और नीचे की तरफ जो है फ्रील ऐड कर लें। अम्ब्रेला शेप में इसकी कटिंग हो रखी है, तीन पार्ट्स में डिवाइड है ड्रेस। बहुत ही सिंपल है इसकी कटिंग और स्टिचिंग। आप घर पर ही इस तरह की ड्रेस बहुत आराम से बना सकते हो। अगर आपको बहुत ज़्यादा तामझाम में नहीं पड़ना है तो इस तरह की ड्रेस बना लें प्लीटेड। और अगर आपके पास कोई रेडीमेड इस तरह की बेल्ट है तो वो आप इसमें ऐड कर सकते हो। फ्रंट में इस तरह से बटन्स की डिटेलिंग दें, बटन्स भी आप मड़े हुए जो है ना खुद से मतलब उसी कपड़े से मड़े हुए लगाएंगे, बहुत ही प्यारा लुक आता है। इस तरह की फ्रॉक स्टाइल में आप ड्रेस बना सकते हो। पफी स्लीव्स दें और जो नेक है आपका वो भी थोड़ा सा जो है स्टाइलिश है, तो इसी तरह से आप अपनी ड्रेस बनाएं। अगर तो आप हेल्दी हैं तो इस तरह का नेक जो है ट्राई ना करें, नेक लाइन थोड़ी सी डिफरेंट रखें और स्लीव्स आप पफी रख सकते हो। अगर आपको प्लीट्स में ड्रेस नहीं बनानी है तो अम्ब्रेला शेप में कटिंग कर सकते हो, अच्छी जो है शेप आ जाती है कमर पे। शर्ट स्टाइल में इस तरह की आप ड्रेस बना लें, बटन्स की डिटेलिंग दें, शर्ट का कॉलर है और फ्रंट स्लीव दी हुई है, ए शेप देनी है हल्की सी और स्लीव्स जैसी भी आपको पसंद है वैसी रख सकते हो। स्लीव लेस भी रखेंगे तो भी बहुत अच्छी लगेगी और बैलून स्लीव्स दे देंगे तो भी बहुत अच्छी लगेगी। इस तरह के फैब्रिक में बैलून स्लीव्स बहुत ही अच्छी लगती हैं क्योंकि एक तो ये ट्रांजी होता है और दूसरा जब हम इसमें लाइनिंग नहीं लगाते हैं तो वो बहुत प्यारी दिखती हैं। ये ड्रेस देखिए, कॉलर दिया हुआ है, फ्रंट में बटन्स की डिटेलिंग है, अम्ब्रेला शेप में इसकी कटिंग हुई है, बहुत ही सिंपल है। जल्दी ही इस तरह की ड्रेस की कटिंग और स्टिचिंग मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इस तरह की कोरियन स्टाइल में ड्रेस आप बना सकते हो, कॉलर दें शर्ट का और दो पार्ट्स में ये जो है ड्रेस डिवाइड है। और सेकंड इसमें जो मेन चीज़ है वो है कि थोड़ा सा ये लूज़ में ओवर साइज क्लॉथ्स होते हैं ना, बहुत ही अच्छे लगते हैं, उस तरह से ये ओवर साइज में आप बनाएं। इसी तरह की स्लीव्स दें, बहुत प्यारी सी ड्रेस आपकी इस तरह की साड़ी से बन सकती है। ये स्टाइल भी बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको कॉलर वगैरह नहीं बनाना आता है तो आप वी शेप दे सकते हो। नेक लाइन और बटन्स की डिटेलिंग दें, हाफ स्लीव्स रखें, इसी तरह से थोड़ी सी ड्रेस लूज होगी तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। कॉलर वाली इस तरह की ड्रेस आप बनवा लें, अम्ब्रेला शेप में इसकी कटिंग हो रखी है, फ्रंट में आप बेल्ट से वो एक जो है क्रिएट कर सकते हो। इस तरह की फ्रॉक स्टाइल में आप ड्रेस बनवा सकते हो। थ्री पार्ट्स में डिवाइड है ये ड्रेस, अपर पार्ट है, बॉटम पार्ट है, उसके बाद जो थर्ड है वो फ्रिल है और नेक लाइन पे जो फ्रिल ऐड की हुई है उससे बहुत ही प्यारी सी एक स्लीव्स का जो है इल्यूजन क्रिएट होता है। वी शेप में इस तरह का नेक दें, अम्ब्रेला शेप में आप स्लीव्स दें और अम्ब्रेला शेप में ही बॉटम वाला पार्ट आ जाएगा, फ्रिल वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत प्यारी सी आपकी ये ड्रेस क्रिएट हो जाएगी, बहुत ही सिंपल है और इसमें से फैब्रिक आपका फिर से बच जाएगा। और कोई भी शर्ट वगैरह आप इससे बनवा सकते हो, मतलब आप किसी भी ट्राउज़र के साथ या प्लाजो के साथ या किसी भी चीज़ के साथ उसे कैरी कर सकते हो, तो दो चीज़ें बड़े आराम से आपकी निकल जाएंगी। अगर आप लॉन्ग ड्रेस बनाना चाहते हो तो इस तरह की पफी स्लीव्स बनवाएं, फुल घेर में आप ड्रेस बना सकते हो, अम्ब्रेला शेप में उसकी कटिंग होगी। बेल्ट आप इसमें क्रिएट कर सकते हो या रेडीमेड बेल्ट भी इसमें अटैच कर सकते हो। अगर आपको देना है इसे पार्टी वेयर लुक तो हल्का सा इसमें टच दे सकते हो, गोल्डन या सिल्वर कलर का, तो उससे आपका जो है ना एक जैसे मैरिज में बहुत सारे फंक्शंस ऐसे होते हैं जिसमें हम चाहते हैं कि बहुत ही लाइट वेट जो है हमारी ड्रेस हो, हम बहुत ही मतलब इजीली उसे कैरी कर पाएँ। तो इस तरह की जो साड़ी है उससे आप ड्रेस क्रिएट करवा सकते हो अपने इस तरह के फंक्शंस के लिए। जैसे हल्दी फंक्शन होता है, मेहंदी फंक्शन होता है, तो उसके लिए आप इस तरह की साड़ी से बहुत अच्छी सी ड्रेस क्रिएट करवा सकते हो। बहुत ही अच्छा सा एक आलिया कट स्टाइल में आपका कुर्ता बन जाएगा और साथ में निकल जाएगा दुपट्टा। अंगरखा स्टाइल में मैंने बहुत सारी ड्रेसेस आपको दिखाई हैं, लेकिन अगर आपको देना है पार्टी वेयर लुक इसी तरह की साड़ी को, तो फिर आप जो है इसमें लेसेस वगैरह अटैच कर सकते हो या एम्ब्रॉयडरी करवा सकते हो, हैंड वर्क करवा सकते हो, जो भी आपको पसंद है। कई बार क्या होता है कि इस तरह की शिफॉन की, प्योर शिफॉन की साड़ीज़ होती हैं जिसे हम मतलब ऐसे ही यूज़ नहीं करना चाहते, हमें लगता है कि थोड़ी सी हैवी लुक में जो है ड्रेस बनवा लें, तो उसमें आप हैंड वर्क भी करवा सकते हो या फिर लेसेस बहुत अच्छी अच्छी आती हैं तो लेसेस अटैच करवा लें। एक कुर्ती और एक बॉटम बड़े आराम से इस तरह की साड़ी से निकल जाएंगे, तो आप इस तरह की ड्रेस भी बनवा लें तो भी बहुत अच्छी लगेगी। अगर आपके पास मिलती जुलती कोई स्कर्ट है तो आप इस तरह की कुर्ती बनवा लें, चाहे प्लीट्स में कटिंग हो उसकी, चाहे फिर कलियों में कटिंग हो या फिर अम्ब्रेला में हो। तो इस तरह से साइड में स्लीव्स दें, फुल स्लीव्स रखें। ये देखिए कितनी प्यारी अनारकली आपकी इस तरह की साड़ी से बन जाएगी। आप बॉर्डर जो है ना यूज़ कर सकते हो नेकलाइन पे इसी तरह से, बटन्स की डिटेलिंग दे सकते हो फ्रंट में, और कलियों में आप अपनी कुर्ती की कटिंग कर लें। कलियों में नहीं करना चाह रहे हो तो फिर अम्ब्रेला शेप में कटिंग हो जाएगी, तो भी बहुत अच्छा सा लुक आ जाता है, क्योंकि ये जो फैब्रिक है ना बहुत ही फ्लोई है, तो इसमें आप कैसे भी कटिंग करेंगे प्यारी ही लगेगी। पैनल्स में आप कटिंग करके उसमें पाइपिंग ऐड कर सकते हो, स्लीव्स में आप अलग से फैब्रिक यूज़ कर सकते हो। जैसे इसके साथ ब्लाउज़ का फैब्रिक आया उसका यूज़ कर सकते हो आप स्लीव्स में, नेक लाइन पर, तो बहुत ही प्यारी सी आपकी ड्रेस बन के तैयार हो जाएगी। या फिर आप इस तरह की कुर्ती क्रिएट कर लें, फ्रंट में प्लीट्स हैं और थोड़ा बहुत जो एलिमेंट ऐड कर सकते हो आप गोल्डन सिल्वर कलर का, जिसे आप कैरी कर सकते हो किसी भी फंक्शन में। ये देखिए कितना प्यारा अंगरखा स्टाइल में कुर्ता है ये। आप फुल जो है ना लेंथ रखें तो इसके साथ आपको प्लाजो वगैरह बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अलग से। आपकी साड़ी से बड़े आराम से इतने घेर में आपका एक इस तरह का अंगरखा बन जाएगा। या फिर आप बना सकते हो इस तरह का आलिया कट स्टाइल में कुर्ता और साथ में निकाल लें दुपट्टा, बटन्स की डिटेलिंग दे सकते हो। इस तरह की अनारकली बना लें, फ्रिल दे सकते हो, इससे थोड़ा सा आपका जो है ना यूनिक स्टाइल में आउटफिट बन जाएगा। और इस तरह की सिंपल कुर्ती बना लें और बॉटम जो है आपका सॉलिड कलर में आ जाएगा, दुपट्टा भी सॉलिड कलर में आ जाएगा। थोड़ी बहुत जो है पाइपिंग ऐड कर सकते हो आप अपनी साड़ी के अकॉर्डिंग, जो भी कलर जो है मिक्स एंड मैच करनी है आपको, उससे आप जो है पाइपिंग अटैच कर सकते हो। ये देखिए इस तरह का कुर्ता सेट भी बहुत ही प्यारा लगेगा। इसी तरह से नेक लाइन आप क्रिएट करें, साथ में आपका निकल जाएगा दुपट्टा और ए शेप में आप कुर्ती बनाएं। ए शेप में कुर्ती बहुत ही ईजिली बन जाती है, बहुत ही मतलब उसमें कोई भी तामझाम करने को होता नहीं है। बटन्स की इस तरह से डिटेलिंग दें, आपका बहुत प्यारा सा एक रीयूज हो जाएगा। अब बात करते हैं कॉर्ड सेट की। तो इस तरह की अगर आपके पास साड़ी है तो कॉर्ड सेट बहुत ही अच्छे बनेंगे, क्योंकि एक तो ये समर्स के अकॉर्डिंग फैब्रिक है और दूसरा जो इसमें प्रिंट है इस तरह के जो प्रिंट है बहुत अच्छे लगते हैं समर्स में, तो कॉर्ड सेट आप बना सकते हो, बहुत ट्रेंड में है। तो शर्ट कॉलर दें, अगर चाहें तो बॉटम भी साड़ी में से ही निकाल सकते हो। अगर आपको एक जैसा प्रिंट जो है पूरे में नहीं लेना है तो फिर आप सॉलिड कलर में एक ट्राउज़र कैरी कर सकते हो और जो कपड़ा बच जाता है उससे कुछ और शर्ट वगैरह भी आप बनवा सकते हो, या फिर स्कार्फ निकाल लें, या फिर एक दुपट्टा भी निकल जाएगा। यहाँ पे बहुत सारे डिज़ाइन मैं आपको दिखा रही हूँ। आप कॉर्ड सेट कैसा भी बना सकते हो। शॉर्ट आपको लेंथ रखनी है शॉर्ट रख सकते हो, और लेंथ जो है आपको प्रॉपर रखनी है अपनी कुर्ती जितनी तो उतनी भी रख सकते हो। बहुत प्यारे लगते हैं इस तरह के कॉर्ड सेट भी। अगर आप बहुत ही सिंपल और सॉवर ड्रेसेस कैरी करते हो तो इस तरह का कॉर्ड सेट बनवा लें। और जैसे ये कुर्ती देखिए आप प्लीट्स में या पिन टक्स लगाकर आप इस तरह की कुर्ती बनवा लें, साथ में लूज प्लाजो बना सकते हो। तो इस तरह का कॉर्ड सेट भी आप जो है क्रिएट कर सकते हो आप अपनी साड़ी से। अगर आपको इनमें से कोई भी डिज़ाइन पसंद आता है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और सबसे बड़ी बात है कि अगर आपको पसंद आता है तो कटिंग और स्टिचिंग देखकर भी आप अपने लिए ड्रेसेस बना सकते हो, क्योंकि मैंने इसी चैनल पर बहुत सारे कॉर्ड सेट की कटिंग और स्टिचिंग शेयर की हुई है, बहुत सारी ड्रेसेस की कटिंग स्टिचिंग शेयर की हुई है, बहुत सारी साड़ी का रीयूज़ किया हुआ है, तो वो भी आप चेक कर सकते हो। इस तरह की कुर्तीज़ बहुत ही स्टाइलिश दिखती हैं, बहुत ही लूज़ जो है आपने पैटर्न रखना है। स्लीव्स आप इसी तरह से रखें, वी शेप नेक दें, आप पूरी जो है ना बॉटम भी आप साड़ी में से ही निकाल लेते हो, बहुत ही अच्छा लगेगा। पार्टी वेयर लुक देने के लिए देखिए इस तरह से आप इसमें बॉर्डर्स अटैच कर सकते हो। अगर जरी का कोई बॉर्डर है आपके पास तो वो ऐड कर लें, बहुत ही बहुत ही क्लासी जो है ना आपका आउटफिट बन के तैयार हो जाएगा हो जाएंगे। कई बार क्या होता है कि हमने कोई साड़ी जो है रीयूज़ की हुई होती है, उसके बॉर्डर्स वगैरह बच गए हैं, मतलब बहुत हाई क्वालिटी के हैं, बहुत सुपीरियर क्वालिटी के हैं, तो वो भी आप इस तरह की साड़ी में अगर यूज़ करेंगे ना, अगर मतलब आप उसका कंट्रास्ट अच्छे से जा रहा है तो उनको यूज़ कर सकते हो आप अपनी ड्रेस में। नेक्स्ट आप इस तरह की साड़ी से स्कर्ट बना सकते हो और साथ में एक बना लें काफ्तान। काफ्तान आप यूज़ कर सकते हो किसी और बॉटम के साथ और इस स्कर्ट को आप यूज़ कर सकते हो किसी और टॉप के साथ। ऐसे प्रिंट और फैब्रिक में जंप सूट बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो आप जंप सूट भी बना सकते हो, या फिर लॉन्ग में इस तरह की ड्रेस आप बनवा लें। ए शेप में जो है ये ड्रेस है, इसी तरह से आप स्लीव्स रखें, राउंड शेप में नेक रखें, अगर आपको पसंद है तो वी शेप भी रख सकते हो। अपर और बॉटम अगर दोनों ही आपको साड़ी से ही निकालने हैं तो इस तरह की ड्रेस आप बना लें। आप देखिए कितनी प्यारी लग रही है। कैजुअल वेयर में आप बड़े आराम से इस तरह की ड्रेसेस कैरी कर सकते हो। इस तरह की ड्रेसेस आप बहुत ही आराम से बना सकते हो, लेकिन आप लहंगा और टॉप या लहंगा और ब्लाउज़ भी आप इस तरह की साड़ी से बना सकते हो। वो भी मैं आपको एक दो डिज़ाइन यहाँ पे दिखा देती हूँ। लहंगा या स्कर्ट आपका इस तरह से बन जाएगा, या फिर आप बना सकते हो श्रग और प्लाजो, तो ये बहुत सारे डिज़ाइन जो है मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह के प्रिंट में अगर आपके पास कोई साड़ी है तो अगर इनमें से कोई भी डिज़ाइन आपको पसंद आया है तो उसे स्क्रीनशॉट ले लें। बहुत अच्छी सी आपकी ड्रेस बन जाएगी, आपको बहुत पसंद आएगी। और मैं बोलती हूँ कि अगर आप ये साड़ी लेकर अपने लिए ड्रेस बनवाते हो ना तो भी आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में भी पड़ जाएगी, क्योंकि फैब्रिक बहुत ही अच्छा है और जो प्राइस है ना साड़ी का बहुत ही कम है। आई होप कि आपको इनमें से कोई ना कोई ड्रेस ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक और कमेंट कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही, तब तक के लिए take care and good bye.